अजब आपका अमारे यूटूब चैनल में दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हो सिमेंट स्थेंदर इस्थेश के बारे में ठीक है तो दोस्तो ये टेस्थ हम और जाली से कती पार्ट वर के अनुसार करते हैं तक हमें यह सहने मालूं चले कि दोस्तों सेमेंट में कितना प्रशेंट वाटर मिला है कि हम एक निस्चित इस्टेंडर कंसीटेंजीन का ग्याथ हो तो आएए मैं आपको प्रूरा प्रोसीजार समझाता हूं सबसे पहले दोस्तों आपको जो सीमेंट यूज करते है वो PPC Cement होता है और OPC Cement के comparison PPC Cement का standard कर्षिस अधिक होता है इसलिए दोस्तों हमारे यहाँ ज्यादा लैब में PPC Cement की यूज होता है इसलिए दोस्तों मैं आपको आज एक experience शेहर करने वाला हूँ चलिए मैं आपका PPC Cement Test पे एक practical आपको वीडियो दना के दिखाता हूँ दोस्तों चलिए मैं आपको कुछ अप्रेटर्स के बारे मताता हूँ हमें दोस्तों दोस्तों चाहिए mixing के लिए अब देख सकते हैं यह दो चाहिए हमको मिक्स करने के लिए और इसमें चुला चाहिए जब तक ही से सेमेंट उठा करके हम बिकेट मॉल्ड में अच्छे तरिके से बढ़ ले और दोस्तों हमें एक मिजरीं जार चाहिए जैसे कि आप देख सकते हैं यह मिजरीं जार रहा है इसी के साहता से दोस्तों हम वाटर मिलाते हैं और यह हमें बैलेंस है जिसका लिश्ट काउंट होता माती सब्सक्राहिए जिसका वुपरी सब्सक्राहिए डाय होता है सत्तर मेर्स प्लस माइनस पाट अमें अच्य सब्सक्राइव फटीन inify जोस्तों मैं जुस्तों मैं आपको इसे में मूस्ट मादी बता दूँ प्लंजर भी उसका ड्राम का है 10 समुन और इसकी हाइड होती ह तेस्ट में और दोस्तु मैं आपको बता दू इसमें आप देख सकते हैं इसे हम बोलते हैं इंडिकेटर देख सकते हैं आपको चलिए पूरा प्रोसीजर अच्छे से समझाता हूं और तैसे कैसे हम इसे आपको आगे दिखाऊँगा मेरे वीडियो बने रहेगा इसकीप मत करिए वीडियो पूरा बने रहेंगे तभी आपको पूरा प्रोसीजर समय आएगा तो चलिए आपको अच्छे दिखाता हूं ठीक है दोस्तों आपको बता दे एस पर आईयस कोड चालीस इस वार्ट फोर् चाहर सो ग्राम सेंपल का वेट करने के बाद हम थो 3-3 परसेंट वाटर लेंगे थाकी हमारे लें में ज्यादा थर हम लोग 33 परसेंट ही यूज कर रहे हैं जिस पे हमें 5-7 रेडिंग अचीव हो जाता है इसलिए हम 33 परसेंट पे आपको एक एक्सपिरियंस शेर कर रहे है 33% देख सकते हैं जब हम 400 gram का 33% निकालेंगे तो 132 gram आता है और हम 132 gram water weight कर लेंगे आप देख सकते हैं हम 132 gram water का weight कर रहे हैं 132 gram water का weight करने के बाद हम mixing करेंगे एक बात आपको दोस्तों बता दे कि इस समय आपको एक चीज ध्यान देना चाहिए सिमेंटेस्ट होने के दौरान हमें रूम का टेंपरेचर ध्यान देना होता है जो कि इंटर्वी में ज्यादा तर पुछा जाता है सताइस डिगरी सेसेट प्लस माइनस दो डिगरी सेसेट होना चाहिए और हमीडिटी दोस्तों पैसर परसेंट होना चाहिए स्थी तो फाइट मीडिटी में हमें कम्प्लीट करना है मिक्शन जितना अच्खा करेंगे आपका रेजल्ट अतना अच्ठा यहेगा मिक्शन सुरू करने वाले हमको अब दोस्तों इसमें आपको स्टाप्फ भाज की ज़रूद पड़ती है हम ने इस टॉप को आज का यूज नहीं किया है हमने मोबाइल के साहता से कि का द्यान दिया है तो वाटर एड़ कर दिये है आप यहां से हम दोस्तों सुरू करेंगे अब टाइमिंग पे ज्यादा ध्यादा द्यागा यह मेक्सिंग का जो भी प्रोसिजेर रहेगा हमको तो तीर मिनिट के अंदर कम्प्लीट करना है और दो मिनिट के अंदर हमें विकेड मौन में भल लेना है ठीक है तो आप देख सकते हैं हम मिक्सिंग कर रहे हैं अच्छे से कि मिक्सिंग शुरू है और एक चीज़ बता दे दोस्तों कि यह टेस्ट हम आईच पर आईएस कोट 4031 पार्ट फोर के अनुसार करते हैं विकेड मौन में भरने के बाद हमें दोस्तों जो प्लंजर हम सेट किये हैं तेने में का उसे बिकेड के टॉप सर्पेस पर ला करके इतंब क्विक्ली रिलीच करना है और उसके बाद जो रिडिंग आयगा उसे हम नोट करेंगे देख सकते हैं हमने बिकेट मॉल में भर लिया है बिकेट मॉल को भी set कर दिया अब ये देख सकते हैं पलंजर को हम टॉप सर्पेस पर ला दिया है अब इसके बाद इसको quickly release करेंगे अब release करने के बाद हम दोस्तों reading पढ़ेंगे indicator हम आपको बताया तो पीछे वीडियो में आप देखेंगे indicator को हमें reading असानी से पढ़ सकते हैं यह reading दोस्तों 5 से 7 के बीच में आना चाहिए देख सकते हैं यह reading हमारा 7 अचीब हो गया है यानि दोस्तों हमें यह consistency मिल गया ऐस पर आई-एस कोट के अनुसार दोस्तों यह 7 पाइब टू 7 रेडिंग आना चाहिए यदि दोस्तों किसी करनवस हमारा 7 से उपर हो जाता है या 5 से नीचे हो जाता है 7 से उपर होने पर हमें दोस्तों और वाटर आड़ करना पड़ता है ताकि रेडिंग हमारा 5 से साथ के बीच में आए यदि अगर हमारा 5 से नीचे चला जाता है तो हमें वाटर परसेंटेज घटाना पड़ता है ठीक है यह procedure पूरा complete हो गया दोस्तों जो यह reading आता है अब एक चीज आपको बहुत इंपोर्टन बता दे कि हमें यह जो 33% consistency अचीव हुआ है अब इसकी सहता से हम साउंड ने स्टेज इनिसिल टाइम सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम और कंपरसी स्टेंटेंस करने में हमें बहुत helpful साभित होता है हम इतना ही वाट झाल